हैलो फ्रेंड्स मोश्ट विल्कम टो यूटिप चनल सक्सेस वर्ड एमसी क्यू तो चलिए आज हम फिर आपके लिए बिहार फायरमाइन द्वारी किस के लिए क्रैस कोर्स 13 को लेकर आ चुके हैं इससे पाले आपका टोटल 12 क्रैस कोर्स हो चुका है अगर आपने नहीं देख है तो जाके आप देख सकते हैं उसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जागा और चैनल पर जाइए प्लेलिस्ट भी मिल जाएगा तो चलिए बीना टाइम वेस्ट के वे आज के सेशन को स्टार्ट करते हैं पिछले तीन चार दिनों से हमारे इस असवक का संबंद किस राज्य से था ऑप्शन आपके संबने चार है चलिए आप सोचके राइट अंसर कीज़िए किया राइट अंसर होगा तो चलिए इस प्रस्ण का सै जबाब जो हीवचे और फॉप्शन नम्मर किसको दे रहे ओप्शन बी को देरे उनका बिल्कुल और सोरी यहां पे जो लिखा गया सावनी सवाना होगा ठीक है सवाना घास का मैदान कहां पर पाया जाता है अप्शन ए एसिया अफ्रीका आश्ट्रेलिया यह उप्शन डी यूरोप चलिए इसका सोच के राइट आंसर कीजिए सभी लोग लाइब टेट में जल्दी से राइट अफ्रीका चलिए आगे बढ़ते हैं अगला प्रस्ण है बिसीजी कट्टी का किस रोग के बचाओ के लिए दिया जाता है बताएंगे इसका राइट आंसर क्या होगा तो इसका साही जबाप जोई बच्चे लाइब टेट में ऑप्शन नमर बी को दे रहे हैं उनका वाद्य अंतर से संबंदी थे ओप्शन है संतूर, सानाई, वाइलीन ये ओप्शन डी सितार चलिए सोचके राइट अंसर कीज़े अगर आपको प्रस्ण में एक भी डाउट होता है किसी प्रकार का डाउट होता है तो आप कमेंड बॉक्स में पूछ सकते हैं आपको रिप राश्पति कौन थे बताएंगे इसका राइट अंसर क्या होगा तो चलिए इस प्रस्ण का राइट अंसर आपका ओप्शन नमर तो बी के साथ वीवी गिरी ठीक है दोस्तों भारत के चौथे राश्पति कौन थे तो वीवी गिरी थे ठीक है दोस्तों अगर आपको भारत क राश्पती करम से याद करना हो तो उसका trik भी हमारे चैनल पर वीडियो मिल जागा ट्रीक वाली वीडियो आप चैनल के प्लेलिष्ट में आके देख सकते हैं विजिट कीजी आपको मिल जागा चलिए आगे बढ़ते हैं अगला प्रसन्र आपके स्क्रेंद पर हैं विश्व दूर संचार दी वस आपका 17 मई को मनाया जाता है ओप्षन B इस प्रस्ण का राइट आंसर है चलिए आगे बढ़ते हैं आगला प्रस्ण इसक्रीन पर है राष्टी है हड़ाप नेती किस्य संबंदित है बताएंगे इसका साई जबाप क्या होगा आपको कम से कम तोटल में स कम से कम 50 से 60 परसेंट को साई साई आटेम करना है आपका सेलेक्शन पक्का हो जाएगा चलिए बताएंगे इसका राइट आंसर क्या होगा तो इस प्रस्ण का साई जबाप जोई बच्चे आप्शन नमर B को दे रहे हैं उनका बिलकुल करेक्ट आंसर हो जाएगा लौड ड से समबन दीता है इस प्रस्ण का राइट आंसर आपका ओप्शन B हो जाएगा चलिए आगे बढ़ते हैं अगला कोस्ट इसक्रिंट पर है निम्नि में से सिक्षा और संस्कृति के लिए कारे करने वाली संस्था कौन सी है बताएंगे जल्दी से इसका राइट आंसर क्या हो स्क्रिंट पर है गांधी जी ने आहमदाबाद के निकट सावरमत्री आस्रेम की अस्थापना कब की थी बताएंगे इसका राइट आंसर कौन सा है और ये प्रस्ण आपके लिए काफी इंपोर्टेंट है तो देखते हैं इस प्रस्ण का कितने बच्चे सही जवाब देते ह चलिए जल्दी जल्दी से लाइट मांसा करेंगे और ये क्लास अपका हर सुबा साथ बजे होती है तो साथ बजे सभी को आ जाना है तो इस प्रस्ण का सही जवाब लाइट चेट में जोई बच्चे ऑप्शन नमबर किसको दे रहे डी को 1916 उनका राइट आंसर रोजेगा बिल्कुल करेक्ट अंसर रजेगा गांधी जी ने आमधाबाद के निकट सावरमत्री आश्रम के अस्थापना 1916 इस फी में की थी इस प्रस्ण का राइट अंसर आपका उप्शन डी के साथ चला देगा चलिए इस इक साथ आगे बढ़ते हैं अगला कॉप्शन इसक्रिट आपका उप्शन चला जएगा सी के साथ स्वेज नार ठीक है दोस्तों यह बहुत इंपोर्टेंट प्रस्ण है और काफी बार एक्जामा में पूछा आता है विश्यू के सबसे लंबी नार कौन सी है तो स्वेज नार इस प्रस्ण का राइट अंसर है ऑप्शन सी जल्याग तो चलिए इस प्रस्ण का सही जबाप जो यह बच्चे ऑप्शन नमर सी को दे रहे उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर देगा यह जो आपका डिपीटी है यहाँ पर डिटी नहीं बार बार बोल रहे हैं यहाँ पर डिपीटी हो जागा ठीक है प्रिंटिंग मिश्टेट होग तो इस प्रस्ण का सही जबाप जो यह बच्चे ऑप्शन नमर एक को दे रहे हैं उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर देगा कुनाल तो कुनाल इस प्रस्ण का राइट आंसर है चलिए आगे बढ़ते हैं अगला प्रस्ण है विश्व का प्रथम अंतिरिक्ची परियाटक कौन है बताएंगे इसका राइट आंसर क्या होगा तो इस प्रस्ण का सही जबाप लाइब चैट में जो यह बच्चे ऑप्शन नमर सी को दिया उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर है डेनिस टीटो हो जाएगा ठीक है इस प्रस्ण का राइट आंसर आपका ऑप्शन सी के साथ चला ठीक है दोस्तों आपका क्या होगा इस टीपल सब जो है होर्स रेसिंग खेल से संबंदीत है इस प्रस्ण का राइट आंसर आपका ऑप्शन डी के साथ चला जागा चलिए आगे बढ़ते हैं अगला कोस्टन है कलिंग यूद का वहाता बताएंगे इसका राइट आंसर क्य संसार का सबसे उचा जील यानि की टिटिका का किस परवत माला पर इस्थीत है हिमाले एंडिज एटलस या एल्पस बताएंगे इसका राइट आंसर क्या होगा जल्दी से तो चलिए 16 नेमर प्रस्ण के लिए राइट आंसर करेंगे आपका ओप्शन किसके साथ चला तो चलिए जो ये बच्चे लाइट प्रस्ण का ओप्शन नमर ए को दिया है उनका बिलकुल करेंट आंसर होजगा 12 जनवरी को इस प्रस्ण का राइट आंसर आपका ओप्शन ए हो जागा चलिए आगे बढ़ते हैं अगला कोशन इसक्रिन पर है लेब्राडूर किस प्रका चलिए तो इस प्रस्ण का सही जबाब आपका ओप्शन एक के साथ चला देगा थंडी ठीक है इस प्रस्ण का राइट आपका ओप्शन ए हो देगा चलिए इसक्षाट आगे बढ़ते हैं आगला कोशन स्क्रिन पर स्वराज पार्टी की अस्थापना कब की गई बताएंग का राइट आंसर आपका ओप्शन एक के साथ चला देगा यह सारे के सारे प्रस्ण इंपोर्टेंट है दोस्तों तो सभी को ध्यान में रखना है और सही से क्रेस को अटेंब करते जाना है चलिए आगे बढ़ते हैं अगला कोशन है महात्मा गांधी को केसर ए हिंद की उपा लौड रीपन को उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर देगा ठीक है महात्मा गांधी को केसर ए इंद की उपादी लौड रीपन ने देती इस प्रस्ण का राइट आंसर आपका ओप्शन एक के साथ चला देगा ठीक है दोस्तों चलिए इसी साथ आगे बढ़ते हैं अगला कोश स्क्रिन पर संयुक्त राष्ट की अस्थापना के समय इसके सदस्य देशों की संख्या कितनी थी बताएंगे इसका राइट आंसर क्या होगा यह प्रस्ण आपके लिए काफी इंपोर्टेंट है तो इसको अवसे ध्यान में रखेगा बताएंगे जल दिए से इसका राइट सब्सक्राइब की संख्या कितनी थी तो एक क्यावन देश थे उसमें संजुक्त राष्ट में चलिए आगे बढ़ते हैं अगला कोशन है ट्रेकोमा रोग मानाव शरीर के किस अंग को प्रभावित करता है बताएंगे इसका राइट आंसर क्या होगा यह बहुत इंपोर्ट प्रशन का राइट आंसर हो दाएगा चलिए आगे बढ़ते हैं अगला कोशन इसक्रीन पर है परिवार नियोजन कारेक्रम कब से लाग हुआ बताएंगे इसका राइट आंसर क्या होगा अगर आपने अभी तक सेशन को लाइक ने किया तो सभी लोग ब्लीज एक वार सेश प्रस्ण का सभी जबाब है जो इवच्छे ऑप्सण नमर किसको दे रहें सी को उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर है ऑप्सण सी प्रस्ण का राइट आंसर जब्लीज चलिए आगे बढ़ते हैं अगला कोशन है लौड डलो जी ने हड़त नेती का प्रतिपादन कब किया था बताएंगे जल्दी से इसका राइट अंसर क्या होगा तो समझ का राइट अंसर करना है दोस्तों आपको 30 प्रस्ण में से कम से कम कम से कम 25 से 26 प्रस्ण को सही सही अटेंब करना है ठीक है दोस्तों तो चलिए इस प्रस्ण का राइट अंसर आपका ओप्सन चला देगा किसक 156 SP चलिए आगे बढ़ते हैं अगला कोशन इसक्रीन पर एलिस इन वंडर लेंड किसकी रचना है बताएंगे इसका राइट अंसर क्या होगा तो चलिए इस प्रस्णिका सही जबाब है आपका उप्षन चला जाएगा लेविस कारोल के साथ करेक्ट आंसर ठीक है लेविस कारोल इस प्रस्णिका राइट आंसर हो जाएगा चलिए आगे बढ़ते हैं अगला कोशन है वीवल्टेन ट्रोफी का संबंद किस खेल से बताए का राइट आंसर आपका उप्षन एक के साथ चला जाएगा चलिए आगे बढ़ते हैं अगला कोशन स्क्रीन पर है अमेरिका में चाय पार्टी के नायक कौन थे बताएंगे चल्दी से इसका राइट आंसर क्या होगा अगर आपने अभी तक सेशन को लाइट ने किये तो आपका उप्षन के साथ करेक्ट आंसर जाएगा चलिए आगे बढ़ते हैं चोटी माता की रोग के लिए किसका टीका लगया जाता है बताएंगे जल्दी से इसका राइट आंसर क्या होगा तो चलिए इसका सही जबाब जो है ओप्षन डी होजेगा रुबेला वैक्सिन इस प्रस्न का राइट आंसर होजेगा ओप्षन डी चलिए आगे बढ़ते हैं अगला प्रस्न है फिलंड कांच का फर्योकिस में क्या जाता है बताएंगे जल्दी से इसका राइट आंसर क्य आओगा यह आपके सेशन का आखरी प्रस्न है तो इस प्रस्न का जो सही जबाब है आपका ओप्षन एक के साथ लागा ठीक है तो उम्मीद करेंगे कि आपको यह सेशन अच्छा लगा अगर यह सेशन अच्छा लगा तो प्लीज एक बार वीडियो को लाइक करके चैनल को भी सब्सक्राइब कर देंगे ताकि आने वाले समय में आपसे एक भी क्रेस कोर्स छूटे ना तो चलिए आज के लिए इतना ही कल फिर मिलते हैं नेक्ष्ट क्रेस कोर्स के साथ